नमस्कार मित्रों, अगर आपको डायमंड फील्ड में आगे बढ़ना है, डायमंड फील्ड में अपना करियर बनाना है और डायमंड में कैसे सेलिंग होता है, कैसे उसका मैन्युफैक्चरिंग होता है, कैसे उसका ट्रेडिंग होता है, उसका अगर आपको नॉलेज चाहिए तो सबसे पहले हमें डायमंड है उसको पहचानना पड़ेगा। डायमंड का बेसिक नॉलेज सबसे पहले हम लेंगे, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप डायमंड में कैसी प्रोसेस होती है, डायमंड का परचेजिंग कैसे होता है, डायमंड में जो भी इम्प्योरिटीज़ आती है वो कैसे रिमूव कर पाते हैं और डायमंड है उसको कैसे हम तराशते हैं, तो उसके बारे में सारा का सारा डिटेल में नॉलेज लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम सबसे पहला जो डायमंड का स्टेप आता है वो हम उसको कहते हैं डायमंड पहचानना। डायमंड के भीतर जितनी भी इम्प्योरिटीज़ आती है वो क्या आती है उसके बारे में नॉलेज लेना। तो यहाँ पे आप कंप्यूटर देख रहे हैं जिसमें डायमंड है उसमें प्लानिंग हो रहा है और यहाँ का जो डिपार्टमेंट आप देख रहे हैं वहाँ डायमंड है उसका एनालिसिस हो रहा है। यानी कि जो बेसिक शुरुआत होती है, डायमंड कैसा आता है, उसका स्ट्रक्चर कैसे आता है, उसमें जो प्रोसेस करनी रहती है वो प्रोसेस कैसी आती है, तो उसका सारा का सारा नॉलेज हमें सबसे पहले लेना है। और उसके बाद ही डायमंड है वो आप मैन्युफैक्चरिंग या फिर उसकी तोड़फोड़ या फिर उसमें से आप इम्प्योरिटीज़ है वो रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं डायमंड है वो सबसे पहले देखा जाता है, उसका एनालिसिस होता है और उसके बाद डायमंड के भीतर जितनी भी इम्प्योरिटीज़ है, डायमंड का स्ट्रक्चर है, डायमंड की मेथड है, उसका शेप है, उसका कलर है, वो सारा का सारा पहचाना जाता है और उसके बाद है उसके आगे की जो प्रोसेस आती है वो की जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम डायमंड है उसका एनालिसिस कैसे कर रहे हैं, उसमें जो आई ग्लास है वो कैसे आता है, उसकी जो थियरी है वो कैसे हम रीड आउट करते हैं। डायमंड में जो भी हम कंप्यूटर फील्ड में आगे बढ़ते हैं या फिर हम कह सकते हैं कि सर एडवाइज़र जो हम कंप्यूटर में सीखते हैं, डायमंड का प्लानिंग हम सीखते हैं, उसके बारे में हम नॉलेज स्टेप बाय स्टेप लेंगे। उसमें इम्प्योरिटीज़ आती है, वो इम्प्योरिटीज़ हम कैसे सेट करके डायमंड है वो अच्छा से अच्छा अंदर डायमंड बिठा सकते हैं और ले सकते हैं उसको रियल लाइफ में, वो भी हम टेक्निकल नॉलेज सारा का सारा डायमंड फील्ड में लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं वो सारी की सारी प्रोसेस है वो गैलेक्सी की प्रोसेस।